amawasya पर राशि के अनुसार दान करने से होगी आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण। जानिए पूजन विधि और महत्व के बारे में विस्तार से इस वीडियो के माध्यम से। नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर श्रीपति त्रिपाठी। माघ मास के कृष्ण पक्ष की amawasya तिथि मौनी अमावस्या कहलाती है। इस बार यह शुभ तिथि 9 फरवरी दिन शुक्रवार को है। amawasya सुबह सात बजकर ग्यारह मिनट से शाम में पांच बजकर छह मिनट तक है। मौनी अमावस्या माघ के महीने का सबसे बड़ा स्नान पर्व है। मौनी अमावस्या का स्नान अन्य सभी स्नान पर्वों में सर्वोत्तम कहा गया है। मौनी अमावस्या के विशेष पुण्य काल पर स्वयं का उद्धार तथा पितरों को तारने के लिए दान, पुण्य, स्नान का विशेष विधान शास्त्रों में वर्णित है। मौनी अमावस्या पर्व पर दान करने से अनिष्ट ग्रहों की पीड़ा का शमन होता है, जिससे वर्ष भर सुख समृद्धि घर में निवास करती है। धर्मशास्त्र में प्राप्त वर्णन के अनुसार इस दिन दान करने से सब प्रकार के पापों का क्षय, सब प्रकार की आधि व्याधि का निवारण होता है। राशि के अनुसार वस्तुओं का दान करने से जीवन में ग्रह बल प्राप्त होता है। मेष तथा वृश्चिक राशि के बारे में जान लीजिए। मेष तथा वृश्चिक राशि वाले मौनी अमावस्या के दिन लाल मसूर की दाल, गुड़, लाल चंदन, लाल फूल, सिंदूर, तांबा, मूंगा, लाल वस्त्र आदि दान हेतु सम्मिलित करें तो उनको विशेष लाभ प्राप्त होगा। वृष तथा तुला राशि वाले को क्या करना चाहिए? वर्ष तथा तुला राशि वाले मौनी अमावस्या के दिन सफेद वस्त्र, कपूर, खुशबूदार अगरबत्ती, धूप, इत्र आदि, दही, चावल, चीनी, दूध, चांदी आदि दान करें तो उनको विशेष लाभ प्राप्त होगा। मिथुन तथा कन्या राशि, मिथुन तथा कन्या राशि वाले मौनी अमावस्या के दिन हरी सब्जी, हरा फल, हरा वस्त्र, कांसे का बर्तन, पन्ना या उसका उपरत्न ऑनेक्स, हरी दाल आदि दान हेतु सम्मिलित करें तो विशेष शुभ फल प्राप्त होगा। कर्क राशि, कर्क राशि वाले मौनी अमावस्या के दिन दूध, दही, चावल, सफेद वस्त्र, चीनी, चांदी, मोती, शंख, कपूर तथा बतासा आदि का दान अवश्य करें। सिंह राशि सिंह राशि वाले मौनी अमावस्या के दिन गेहूं, गुड़, लाल वस्त्र, लाल पुष्प, लाल चंदन, माणिक्य, शहद, केसर, सोना, तांबा, शुद्ध घी, कुमकुम आदि दक्षिणा सहित दान करें। धनु तथा मीन राशि, धनु तथा मीन राशि वाले मौनी अमावस्या के दिन पीला वस्त्र, हल्दी, हल्दी, पीला अनाज, केला, चने की दाल, पुखराज या उसका उपरत्न, सुनहला अथवा पीला हकीक, देसी घी, सोना, केसर, धार्मिक पुस्तक, पीला फूल, शहद आदि दान हेतु सम्मिलित अवश्य करें। मकर राशि तथा कुंभ राशि, मकर तथा कुंभ राशि वाले मौनी अमावस्या के दिन काले तिल, काला वस्त्र, लोहा, काली उड़द दाल, काले फूल, सुरमा मतलब काजल, चमड़े की चप्पल, कोयला, काला मिर्च, नीलम अथवा उसका उपरत्न जमुनिया, काले चने, काली सरसों, सरसों का तेल आदि दान करें। मौनी अमावस्या पूजन विधि विधान भी जानिए इस वीडियो के माध्यम से। मौनी अमावस्या के पर्व पर शंकर जी का रुद्राभिषेक करने का विधान है। अमावस्या के दिन सूर्य चंद्रमा का मिलन होता है। चंद्रमा सूर्य से अस्त हो जाता है। अमा-, अमावस्या पर चंद्रमा से संबंधित सफेद वस्तुएं जैसे चीनी, चावल, दूध, दही आदि का दान करने से चंद्रमा अनुकूल होता है। दानकर्ता को मानसिक शांति और सफलता मिलती है। स्नान के पश्चात गौ, अन्न, वस्त्र, स्वर्ण, रजत इत्यादि या अन्य कोई भी सुलभ वस्तु दान करने का महत्व है। दान के पश्चात श्री तुलसी जी, शंकर जी, पार्वती जी की विधि विधान सहित भक्ति पूर्वक पूजा करें तथा पीपल के वृक्ष की 108 बार परिक्रमा करें। पर प्रत्येक परिक्रमा में पीपल के वृक्ष पर कोई वस्तु हर बार चढ़ानी चाहिए। पीपल के वृक्ष की 108 परिक्रमाएं पूरी कर लेने के बाद सभी परिक्रमाओं में चढ़ाई हुई सभी वस्तुएं किसी ब्राह्मण को दान कर दी जाए। दान करते समय मन ही मन कहें, हे अमावस्या, यह दान आपके निमित्त है। अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें और ज्यादा से ज्यादा कमेंट्स करें। तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाजत। नमस्कार, जय श्री कृष्णा, वंदे मातरम।